साप्ताहिक बजार लगाने वालों पड़ चाया भुकमरी का संकट COVID-19 महमारी के चलते साप्ताहिक बजार लगाने वाले करीब 500 लोगों के सामने आया भुकमरी का संकट जिसके चलते सापताहिक बजार लगाने वाले लोगों ने जिला दिकारी को ग्यापन देकर सापताहिक बजार लगाने के मांग की है ग्यापन के माद्यम से कहा गया है कि सापताहिक बजार में लगने वाले फड़ व्यपारी फड़ लगा कर अपना जीवन की दिन चर्या चलाते थे लेकिन COVID-19 महामारी के चलते लगबग 6 महा से सापताहिक बजार बन पड़े हैं जिससे सापताहिक बजार लगाने वालों के परिवार की आर्थिक इस्तिती बेहत नाजुक दोर से गुजड़ने के कारण भुकमरी की कगार पर पहुँच गई है सापताहिक बजार लगाने वालों की मदद करने को तयार नहीं है इसमें ग्यापन के माद्धियम से ये मांग करते हैं कि COVID-19 महामारी के बचाओं के विकल्प को साथ लेकर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं सापताहिक बजार लगाने के अनुमती दी जाए इदगाह पर, तीर में, तरूले पर, सनीवार में, मकबरे में जो कि वजए से पांच महीने से बिलकुल बने और हम साथ से इमांग रखना चाते हैं हमारी कोई वेवस्ता करें हम पिछले पांच महीने से बिलकुल बेरोजगार पड़े हैं हमारे बात अब कुछ नहीं है आगे देने के निया पाइटियों को वहां से खून आते हैं हमारे बात अब कुछ नहीं है हम सब कुछ खा चुके हैं कितने रोग हैं आप हम बहुत सारे लोग हैं लगपख चार तो पांक तो लोग हैं जो फड़ लगाते हैं साफ्ता एक बजार में इस से पहले मांग नहीं करी बस हमें तो यही बोल दिया गाया का अब हम आप कुछ नहीं कह सकते हैं क्या समस्थ्य आपके साथ आ रही है। हमें अभी कोई जाज़त नहीं दी गई है बजार लगाने की। इसकी वज़े से हम लोग घर में बेखे हुए हैं पिछले पांच मईं के। क्या चाहते हैं आप।